हेलो फ्रेंड, ये देख लीजिए गेल इंडिया लिमिटेड। गेल का मतलब होता है gas authority of India limited. अब इसने स्पेशल रिक्रूटमेंट निकाला है, ये देख लीजिए स्पेशल रिक्रूटमेंट निकला है, ठीक है। तो इसमें सबसे बढ़िया चीज़ है कि Btech वालों के लिए भी वैकेंसी निकाली है इन्होंने, एमटेक वालों के लिए भी है, एमएससी वालों के लिए है, और बीएससी, BA, MBA, एमकॉम, इन सब के लिए इन्होंने वैकेंसी निकाली है। तो वीडियो बहुत छोटा सा बनाया है मैंने, बिल्कुल स्किप मत करिएगा और इसको लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। तो देख लीजिए इन्होंने मैनेजर की वैकेंसी निकाली है, मैनेजर की वैकेंसी निकाली है और मार्केट, मार्केटिंग मैनेजर की निकाली है, सीनियर इंजीनियर मैकेनिकल निकाला है, सीनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल निकाला है, उसके बाद senior engineer chemical, senior engineer Geltech, senior engineer boiler operation, civil में, सिविल में भी इन्होंने वैकेंसी निकाली है, ठीक है। और सीनियर ऑफिसर मार्केटिंग भी निकाला है, एचआर जो एमबीए वालों के लिए उनके लिए भी निकाला है, और इन्होंने सीनियर ऑफिसर की बहुत सारी वैकेंसी निकाली है। अब देख लीजिए इलेक्ट्रिकल में इन्होंने वैकेंसी निकाली है सीनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल, ठीक है, केमिकल और मैकेनिकल, इसमें वैकेंसी निकाली है इन्होंने। और ये स्पेशल रिक्रूटमेंट है, इसमें गेट की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर जिन लोगों के पास गेट का स्कोर कार्ड है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, जिन्होंने गेट का पेपर नहीं दिया है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, गेट की कोई बाउंडेशन नहीं है। और देख लीजिएगा बीए बीएससी वालों के लिए भी उन्होंने वैकेंसी निकाली है। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहां जाके आप पूरा इसको डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा अप्लाई करने से पहले। और ये देख लीजिए जो इन्होंने पोस्ट मैनेजर के लिए पोस्ट निकाला है उसमें बैचलर डिग्री ये मांग रहे हैं फायर या फायर एंड सेफ्टी से, और 55% मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। और उसके बाद ये मैनेजर मांग रहे हैं। और देख लीजिए ग्रेजुएशन अगर आपने बीए किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, बीएससी किया है अगर आपने बीएससी मैथ से किया है और मिनिमम 60% मार्क्स हैं, लेकिन अगर आप एससी में हैं तो आपको केवल 55% मार्क्स हैं, और 2 साल का एमबीए अगर आपके पास है तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो एससी, एसटी, ओबीसी के लिए बहुत अच्छी भर्ती निकाली है इन्होंने, और पीडब्ल्यूडी फिजिकली विद डिफेक्ट, ठीक है, वो लोग भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब देख लीजिए bachelor degree in engineering with 65% marks है फिर ओबीसी के लिए, और 60% मार्क्स इन्होंने रखा है एससी एसटी के लिए, और प्लस 2 साल का एक्सपीरियंस मांग रहे हैं ये, ठीक है। तो ये देख लीजिएगा आप। और इसमें क्या है, ओबीसी के लिए 37 साल इन्होंने एज रखी है, और एसटी एसटी के लिए 39 साल, ठीक है। एससी एसटी के लिए छूट इन्होंने 39 साल तक दी है। और आप अगर पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट हैं और एससी एसटी हैं तो 49 साल तक भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है।
वेतनमान की अगर पे स्केल की बात करें तो सीनियर इंजीनियर जो मैकेनिकल का पे स्केल है इनका वो साठ हज़ार से लेके एक लाख अस्सी हज़ार है, ये पे स्केल है। मतलब आपकी जो इन हैंड सैलरी बनेगी वो एक लाख अस्सी हज़ार तक बनेगी, ठीक है। ओबीसी के लिए तैंतीस साल है और जनरल के लिए सॉरी पीडब्ल्यू बी डी के अगर जनरल में आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो चालीस साल है, ओबीसी हैंडीकैप्ड हैं तो तैंतालीस साल है और अगर एस सी एस टी हैं तो आप पैंतालीस साल की उम्र सीमा तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब देख लीजिए इन्होंने केमिकल में बैचलर डिग्री केमिकल मांगी है, पेट्रोकेमिकल मांगी है, ठीक है। पॉलीमर साइंस से अगर आपने बीएससी किया है या Btech किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब देख लीजिए सीनियर इंजीनियर इन्होंने पे स्केल साठ हज़ार से लेके एक लाख अस्सी हज़ार रखा है। उसमें इलेक्ट्रॉनिक्स Btech अगर आपने इलेक्ट्रॉनिक्स टेलीकम्युनिकेशन किया है, ठीक है, तो पैंसठ परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए, लेकिन एस सी एस टी के लिए इन्होंने साठ परसेंट मार्क्स रखे हैं, ठीक है। एस सी एस टी के लिए छूट होती है तो इन्होंने काफ़ी अच्छी छूट दी है। अब देख लीजिए पूरा अगर मैं बताऊंगा तो बहुत लंबा है, बहुत अच्छी बेहतरीन वैकेंसी निकली है गेल में और स्पेशल रिक्रूटमेंट है, ठीक है। और ये देख लीजिए आप BA, BSc, MSc सबके लिए इन्होंने वैकेंसी निकाली है। गवर्नमेंट जॉब में बहुत बढ़िया ऑप्शन है आप लोगों के लिए, ठीक है। अब देख लीजिए साठ हज़ार से लेके एक लाख अस्सी हज़ार का पे स्केल दे रहे हैं, ठीक है। आपने अगर बी कॉम किया है, ठीक है, और दो साल का एम बी ए है फाइनेंस में साठ परसेंट मार्क्स के साथ तो अप्लाई कर सकते हैं। आपने बी ए किया है इकोनॉमिक्स में और पचपन परसेंट मार्क्स है आपका और दो साल का एम बी ए है तो अप्लाई कर सकते हैं। आपने बी ए या बी एस सी किया है मैथ में और पचपन परसेंट मार्क्स है और दो साल का एम बी ए है तो अप्लाई कर सकते हैं। BA B S C statistics में है एम बी ए, मतलब बी ए और बी एस सी वाले अप्लाई तभी कर सकते हैं जब उनके पास दो साल का एम बी ए की डिग्री हो, ठीक है। और ग्रेजुएशन आपने इंजीनियरिंग में Btech में किया है पचपन मार्क्स से तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और अगर दो साल का एम बी ए है साठ परसेंट मार्क्स है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। C A C M A qualification वाले के लिए भी इन्होंने वैकेंसी निकाली है, ठीक है, साठ परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अब ये देख लीजिए कि इसमें इन्होंने जो है, मैं आपको अब सीधे ही दिखा दूं कि इनका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। एज लिमिट, सैलरी तो आप जान ही गए हैं, तो इनका देख लीजिए एक मिनट। अब ये एजेंसियल एक्सपीरियंस जो मांग रहे हैं ये वो देख लीजिएगा, ठीक है। कुछ पोस्ट में एक्सपीरियंस मांग रहे हैं, कुछ में एक्सपीरियंस नहीं मांग रहे हैं। ये पूरा आप पढ़ लीजिएगा अप्लाई करने से पहले, और इसकी लास्ट डेट भी जान लीजिए क्या है, ठीक है। इस डेट से पहले आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। और ये पूरा देखिए इनका पे स्केल है सत्तर हज़ार से दो लाख का, जो मैक्सिमम पे स्केल इनका मैनेजर के लिए वो दो लाख रुपए पर मंथ है।
तो इतनी अच्छी सैलरी प्राइवेट सेक्टर वाले दे ही नहीं सकते हैं, इसलिए मैं आपको हमेशा जागरूक करता हूँ, गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कीजिए, अप्लाई कीजिए। शुरू में टफ है लेकिन एक बार हो जाता है तो फ्यूचर सेफ है, ठीक है। अब एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो दो सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस इन्होंने रखी है, ठीक है। और एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू मतलब फिजिकली विद डिफेक्ट जो हैं उनके लिए फ्री ऑफ कास्ट है। अगर आप S C S T candidates हैं तो आपके लिए शून्य है, आपको एक पैसा नहीं देना है, फ्री ऑफ कास्ट है, ठीक है। अब देख लीजिए अप्लाई ऑनलाइन की जो है गेल वेबसाइट है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा गेल ऑनलाइन डॉट कॉम, इस पर जाके पंद्रह अक्टूबर जो है शाम छः बजे तक लास्ट है इसका, ठीक है। शाम छः बजे तक आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और कैसे अप्लाई करना है, क्या दिक्कत आती है, वो सब मैं बता दूंगा। आप लोग मेरे चैनल पर बने रहिए, ठीक है। ऑनलाइन एप्लीकेशन में क्या-क्या करना है आपको वो सब मैं आपको बता दूंगा अगर आपको दिक्कत आती है, ठीक है। तो इसको देख लीजिएगा आप। अगर वीडियो आपको ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल। और आप चाहते हैं कि ऐसी कैरियर से रिगार्डिंग आपको खबरें रोज मिलती रहें तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।